स्वागत है आप सभी बच्चों का इस क्लास के अंदर। आज की क्लास में हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं बिल्कुल Binary Arithmetic. Arithmetic इस क्लास को मैंने आ, हिस्सों में डिवाइड किया है और आज के हिस्से की अगर हम बात करेंगे तो इसके अंदर हम Binary Addition की बात करने वाले हैं, ठीक है। हम लोग इसके अंदर बात करने वाले हैं Octal के एडिशन के लिए, आ, हम लोग Hexadecimal Addition की बात है जो करने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें मेरी इस क्लास के अंदर रहेंगी, ठीक है। तो बीती हुई क्लासेस में हम लोग नंबर सिस्टम ख़त्म कर चुके हैं। अभी हम लोग नंबर सिस्टम के बाद वाला पोर्शन स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम लोग Binary Arithmetic है जो करेंगे, ठीक है। I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। अगर पिछले क्लास में कोई भी डाउट होता है तो आप प्लीज़ उसको कमेंट सेक्शन के अंदर, उसी क्लास के कमेंट सेक्शन के अंदर जो है डालिए, मुझे पता चलेगा, मैं आपको रिप्लाई है जो रिवर्ट करूँगी। अगर ज़्यादा डाउट होंगे तो हम उसके ऊपर एक लाइव सेशन भी है जो रख लेंगे, ठीक है। अब चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले यस, क्या आपने चैनल को सब्सक्राइब किया? क्या आपने दोस्तों के साथ में इस चैनल को शेयर किया? अगर जवाब हाँ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आ रहा है तो फिर हाँ में बदलो ना, यानी कि दोस्तों के साथ में शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, और अगर लेक्चर अच्छा लगे तो फिर आप इसमें लाइक वाले बटन पर क्लिक है जो करके अपनी हाजिरी, अपनी एंट्री है जो बिल्कुल लगा सकते हो। दो बार नहीं लगानी है हाजिरी, एक ही बार आपको क्लिक करना है बटन, ठीक है। ज़्यादा प्यार नहीं दिखाना, बस प्यार कहता है कि एक ही बार आप सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करो, एक ही लाइक वाले बटन पर क्लिक करो, दो दो बार चीज़ें नहीं करनी है। चलिए अब Binary Arithmetic की बात है जो हम लोग करते हैं। अब Binary Arithmetic ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपका डेसिमल के साथ में आप कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हो। जैसे कि अगर आप डेसिमल के साथ में हम दो नंबर को जोड़ना, घटाना, उसको डिवाइड करना, ये सारी चीज़ें करते हैं, वैसे ही हम Binary नंबर्स के साथ भी ये सेम चीज़ है जो कर सकते हैं, ठीक है। अब Binary Arithmetic है ना, ये हमारे जो ऑपरेशंस स्टार्ट करता है, ये हमारा लीस्ट सिग्निफिकेंट लिस्ट, यानी कि जो राइट मोस्ट हमारी साइड होती है वहाँ से चीज़ें शुरू करता है। जैसे कि अगर एक एग्जांपल ले लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। देखो आ, इसमें ज़्यादा आपको जो है आ, कह लो कि एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नॉर्मली भी चीज़ें थोड़ी बहुत भी आ रही हैं ना तो ये चीज़ें मलाई की तरह दिमाग में जाएगी। कुछ कुछ चीज़ें जो एक्स्ट्रा में आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, बट उसकी अगर आप एक बार प्रैक्टिस कर लेते हो ना तो चीज़ें भूलोगे नहीं, ठीक है। अपने आप ऑटोमेटिकली हैं जो चीज़ें सामने आती जाएंगी। ज़ीरो और ज़ीरो क्या होगा, ज़ीरो। ज़ीरो और वन क्या होगा, वन। वन और ज़ीरो क्या होगा, वन। यहाँ तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। आगे जब हम लोग बढ़े तो इसमें क्या आएगा, वन और वन हमारा टेंस हो जाएगा, है ना। <coughs> लेकिन इसमें क्या करेंगे, हम ज़ीरो रख करके वन को आगे फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
बेसिकली क्या होता है कि जब आप जोड़ते हो ना तो इसमें क्या होता है कि दो बिट निकल करके आती हैं, वन और ज़ीरो, लेकिन कुर्सी तो एक की ही है ना, कुर्सी तो एक ही, ही की है, तो हम उस पर ज़ीरो रखेंगे और वन को आगे वाली कुर्सी पर है जो भेज देंगे। तो ये कारण है इसके पीछे का, राइट। अब कुछ थोड़ा सा आगे चलते हैं। कहता है कि by repeated use of above rules any binary number can be added together by adding two bits at a time. ठीक है, तो कहने का मतलब है कि ये आपको समझ में आ गया। अब इसी की बेसिस पर हम आगे वाली चीज़ें हैं जिसको हम लोग करेंगे। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हमारे पास में, जैसे कि अगर मैं डेसिमल की बात करूँगी, आप कहोगे मैम क्या ये बच्चों वाली चीज़ें बता रहे हो, हमारा आंसर है जो सात आएगा। बिल्कुल आपने कर ली ना, ये कभी बचपन में हमें कितनी पहाड़ लगती थी चीज़ें, है ना, तो हमें पता है हमने कैसे ये टाइम है जो निकाला होगा। तो कहने का मतलब है कि उस टाइम पर हमें ये थोड़ा सा टफ लगता था। वैसे ही आज जब हम पहली बार, बेशक हम एडिशन ही कर रहे हैं Binary के साथ में, तो थोड़ा सा टफ लगेगा क्योंकि शायद हम पहली बार कर रहे हों। अगर हमने पहले एक दो बार कर रखा है तो it's just like a revision आपका हो जाएगा। तो जैसे आपको ये मलाई की तरह सात आपने आंसर दे दिया ना, आप इसका भी आंसर थोड़े टाइम के बाद में देने लग जाओगे। अब चलिए इसको हम लोग एक बार करते हैं। वन और ज़ीरो कितना होता है, अगर मैं आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर लिख दूँ तो आप कहोगे वन होता है। ज़ीरो और वन ये भी वन ही होता है। ज़ीरो और ज़ीरो ये हमारा ज़ीरो होता है, है ना। अगर इधर वन और वन है तो ये हमारा टेंस होगा, वन क्या हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, वन वन वन। किसी को कोई दिक्कत? ऐसे ही आपने इसको जोड़ा। अब इसमें इजी चीज़ भी एक चीज़ बताऊँ, इसको आप किस में कन्वर्ट कर लो, आ, अपने उसमें Binary में, तो एक सौ एक। इसको आपने किस में किया, Binary में। तो अब देखो ये आंसर आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जहाँ अटक जाओ ना, आपको चीज़ें नहीं समझ में आ रही है, भाई उसको डेसिमल में कन्वर्ट करके आंसर निकाल लो। ठीक है, आगे चलते हैं, एक और यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं। तीन और दो कितना हो गया, पाँच हो गया। अगर मैं इसकी बात करूँगी तो ये कितना हो गया, वन, वन और वन टेंस है ना, तो इसका ज़ीरो रखा, एक आगे शिफ्ट किया तो एक सौ एक, है ना, तो ठीक है, राइट। तो इस तरीके से मतलब ये ये चीज़ आपको समझनी है कि यहाँ एक <coughs> कैरी फॉरवर्ड हो रहा है। मैं दोबारा से चीज़ को बता दूं, बड़े ही इत्मीनान से चीज़ों को समझो। क्या चीज़ हुई, एक और एक आपका एक हुआ है ना, एक और ज़ीरो, सॉरी, सो वन और वन ज़ीरो यहाँ रखा, एक कैरी फॉरवर्ड है जो आपने कर दिया, ठीक है। सो वो आगे शिफ्ट हो गया। अब आगे शिफ्ट हुआ तो यानी कि आपके पास में ये ज़ीरो आ रहा है, ये एक आ रहा है, है ना, ठीक है। चीज़ें आई समझ में, बहुत ही नॉर्मल तरीके से हो रहा है। बस एक और एक के टाइम पर आपको ध्यान रखना है कि वो टेंस देगा, ज़ीरो अपने पास रख के एक आगे फॉरवर्ड कर रहे होंगे अपने, ठीक है। ओके, आगे मूव करते हैं। तो यहाँ पर एक और एग्जाम्पल के साथ में, अब देखो बहुत ही ध्यान से पहले हम करते हैं फिर स्लाइड के थ्रू बताएंगे।
तो हमारे पास नौ नौ अठारह, एक ते दो अठाई हो गए, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं, दिक्कत यहाँ आएगी Binary के टाइम पर। वन और वन हमारे पास टेंस, इसका ज़ीरो रखा भाई साहब का, एक को आगे शिफ्ट कर दिया। वन और वन टेंस, ज़ीरो रखा, एक आगे शिफ्ट कर दिया। अब यहाँ तो सीधा एक आ जाएगा, ज़ीरो और एक, एक और एक। हम चेक भी करते हैं कि हमने अपनी तरफ से सही किया है कि नहीं किया है, है ना, ठीक है। तो हमारी तरफ से हमने सही किया है, है ना, लेकिन हम इसको एक बार समझते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, ध्यान से सुनिए इस चीज़ को। जैसे कि नौ और नौ अठारह हो गए, तो आठ आपने यहाँ रखा था, एक आपने आगे शिफ्ट किया था, तो एक और एक करके दो हुआ था। वैसे ही यहाँ पर भी चीज़ें हैं जो वर्क करेंगी। एक और एक हमारा कितना हुआ, टेंस, ज़ीरो यहाँ रख करके एक आगे फॉरवर्ड कर रहे हो, एक और एक ज़ीरो यहाँ रख करके एक आगे फॉरवर्ड कर रहे हो, फिर एक आपका नीचे आ रहा है, यहाँ पर तो कोई कैरी फॉरवर्ड चीज़ हो ही नहीं रही। तो कैरी फॉरवर्ड आपको ये चीज़ ध्यान, क्योंकि कुर्सी एक की है ना, यहाँ पर देखो एक एक बिट ही है, यहाँ पर तुम दो बिट कैसे बिठा सकते हो, तो एक को तो तुम्हें आगे शिफ्ट करना ही पड़ेगा ना, ठीक है। ये वाली चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो ध्यान से देख लो इसका आंसर। अभी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन के अंदर डाल सकते हो, ठीक है, ओके। अब आगे वाली चीज़ को समझते हैं। अब यहाँ पर देखो, पहले इसको एक बार करके देख ले, सात सात चौदह पंद्रह सोलह, तीन दो पाँच ते एक छः, सिक्सटी सिक्स हो गया। अब इसमें हमने क्या किया है, मलाई की तरह चीज़ें अंदर दिमाग में हुई क्या कि जैसे ही मेरे पास में आ, जैसे मैंने कहा सात सात चौदह पंद्रह सोलह आ गया है ना, तो इसका जो एक है वो क्या करोगे तुम, आगे फॉरवर्ड करेंगे ना, तीन और एक चार, पाँच और एक छः, फिर मैंने किया आगे प्लस, है ना। तो बस यही फंडा आपको यहाँ पर भी अपनाना है। यहाँ पर तुम सोलह थोड़े ही ना लिख सकते हो, ऐसे कैसे लिख दोगे, क्योंकि सीटी किसकी, एक की, तो छः आएगा, एक आगे शिफ्ट होगा। वैसे ही यहाँ पर, ठीक है। तो एक और एक कितना हुआ हमारे पास, टेंस, जीरो यहाँ रखा, एक आगे फॉरवर्ड किया है, एक और एक टेंस हुआ, जीरो यहाँ रख लिया उसका, एक आगे फॉरवर्ड कर दिया, जीरो और वन कितना हुआ, वन, फिर वन और वन कितना हुआ, जीरो यहाँ रख के एक आगे शिफ्ट, एक और एक जीरो, एक आगे शिफ्ट, एक और एक जीरो, एक आगे शिफ्ट, एक और एक जीरो, एक आगे शिफ्ट। हम चेक भी कर लेते हैं और दोबारा से भी आपको बता देते हैं। तो हमारे पास में आंसर क्या आ रहा है, एक ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, मेरे को तो दिखाई देना बंद हो गया, <laughs> ज़ीरो एक ज़ीरो, ऐसा आ रहा है ना। आ, कितनी बारी, चार बारी ज़ीरो है ना, ठीक है, राइट। तो हमारे पास, मैं अभी दोबारा से समझा देती हूँ, दोबारा से समझो इसको। एक और एक कितना हुआ, ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो कैसे टेंस हुआ मतलब, ठीक है। तो मतलब अभी ये चीज़ आपकी इतनी प्रैक्टिस में हो जाएगी कि आप ज़ीरो ही बोलोगे, क्योंकि एक आप दिमाग में आगे शिफ्ट कर चुके होंगे, पर हम इसको टेंस बोल रहे होंगे।
तो एक हमने आगे शिफ्ट किया था, तो एक और एक कितना हुआ फिर से टेंस, यानी कि इसका जीरो यहाँ रखा और एक आगे फॉरवर्ड कर दिया, ये रहा, ठीक है। फिर मैंने जीरो और वन किया तो वन, फिर एक और एक टेंस, तो इसका जीरो रख करके एक आगे शिफ्ट हो गया, ठीक है। एक और एक जीरो रख करके एक आगे शिफ्ट हो गया, एक और एक जीरो रख करके एक आगे शिफ्ट हो गया, एक और एक जीरो, आगे कुछ है नहीं तो एक साथ में वैसे ही लग जाएगा, है ना। ये ठीक बिल्कुल वही बात हो गई कि जैसे मैंने ऐसा किया और आ, मैंने किया यहाँ पर तीन, ठीक है, आठ आठ सोलह तो एक सतारह, आगे शिफ्ट हुआ, सात ते कितना हो गया आपके पास दस तो और एक ग्यारह, तो ग्यारह का एक लिखा लेकिन आगे कुछ है क्या, तो ग्यारह ऐसे ही तो लिखेंगे ना, समझ में आई चीज़, राइट। तो वैसे ही आप यहाँ पर ये टेन है जो लिख रहे हो। अभी ध्यान से देख लो, अगर कोई दिक्कत है तो आप देख पूछ सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। मैं इन सारी की सारी जो भी चीज़ें आपको बता रही हूँ, मैं इनके कमेंट्स को अब खुद से पर्सनली पढ़ूंगी और अगर किसी को डाउट होगा तो हम उसको दोबारा किसी और लेक्चर के अंदर बिल्कुल बताएंगे। तो डाउट यहाँ से जाना नहीं चाहिए, चीज़ को बहुत ही प्यार से बहुत ही अच्छे से समझना है, ठीक है। बहुत ही धीरे धीरे चीज़ों को बता रही हूँ। अब इसमें बड़े ही ध्यान से आपको चीज़ देखनी है। मैं एक बार देख लूँ मेरी शक्ल दिख रही है कि नहीं दिख रही है। हाँ, प्यार नहीं है शक्ल से, ठीक है, लेकिन दिखनी चाहिए ना, है ना, फेस वही चीज़ है। मैंने आपके लिए स्लाइड पूरी बना ली है, लेकिन बात ये होती है ना कि एक एक चीज़ होती है कि ओवरडोज ना हो जाए, है ना। तो चीज़ों को आराम से करेंगे, बहुत ही धीरे धीरे समझ समझ के चीज़ें, ठीक है, क्योंकि ख़त्म नहीं करना है आपको। हज़ारों लेक्चर्स हैं ये जो यूट्यूब के ऊपर मिल जाएंगे, है ना, लेकिन मेरी जो पूरी कोशिश है अपनी तरफ से वो ये है कि जो भी आप देख रहे हो ना, तो यहाँ पर दिमाग में बैठ जाए, आपको आ, कोई भी सेकंड सेकेंडरी लेक्चर की ज़रूरत पड़े ही ना, बस आप यहीं से जो है चीज़ देखो और आपको ऐसे लग जाए कि हाँ मुझे समझ में आ गया। अब डायरेक्ट आप बोर्ड जो अपने जो भी क्वेश्चंस हैं उनको, मतलब जो पी वाई क्यूज़ हैं उनको सॉल्व करने के लिए निकल जाओ, है ना। तो ये पूरी कोशिश है जो मेरी यहाँ पर रहने वाली है। चलिए अब किस्से को थोड़ा सा आगे लेकर के जाएँ। अब यहाँ पर ये तो हो गया था हमारा, है ना, हम आगे थे Octal Addition के ऊपर। Octal Addition, Octal की बेस वैल्यू क्या होती है, ध्यान से रखो, याद करो मैम, इसकी बेस वैल्यू होती है जी आठ। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया, अच्छे से याद रखा है आपने। अब देखो तुम्हारे पास में ना सबसे इजी तरीका क्या होगा, अगर मान लो कि मैं जो तरीका आपको बता रही हूँ आप उस तरीके में अटकते हो, ठीक है, मान लो मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, मैं भूल रहा हूँ, ठीक है, या फिर <clears throat> एग्ज़ाम में प्रेशर इतना था कि मैं इस तरीके को बहुत अच्छे से याद करके गया था लेकिन एग्ज़ाम में भूल गया। लेकिन अभी जो आपका एक एक रामबाण कह लो ना, वो ये होगा यहाँ पर कि आप क्या करो कि इनको पहले ना डेसिमल में कन्वर्ट कर लेना। डेसिमल में कन्वर्ट किया तो मुझे एक एडिशन करना आ गया, मैंने एडिशन डेसिमल में कर लिया, मतलब इसको मैंने डेसिमल में कन्वर्ट करके ऐड करके अपना आंसर निकाल, क्योंकि आपके पास एमसीक्यूज होंगे वहाँ पर, है ना, तो आपको जस्ट टिक करके आंसर ही देखना होगा कि कौन सा है। तो ये बेटर एक तरीका रहेगा, सेफ पॉइंट, रीचेकिंग के लिए भी आप कह सकते हो। लेकिन अगर हमारी इतनी कमांड हो जाती इस पर तो ये हमारा टाइम सेव कर देगा यहाँ पर कि हम डायरेक्ट Octal को किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। इसको ध्यान से समझना। अगली स्लाइड, अगला जो लेक्चर होगा उसके अंदर मैं आपको सब्ट्रैक्शन बताऊंगी बड़े ही आराम आराम से, ठीक है। अब इसको बहुत ही आराम आराम से समझो। देखो बात क्या हो रही है, हम आंसर नहीं पहले देखेंगे, खुद से करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए क्या चीज़ है यहाँ पर आपके सामने है आ, ये। तो अब आप आप क्या करते हो, इनको ऐड करके आप सात आठ नौ निकाल देते हो। लेकिन आप ध्यान दीजिए कि आप कर क्या रहे हो, आप कर रहे हो Octal Addition. लेकिन Octal के अंदर मैम आपने बताया था कि ज़ीरो से सात होता है, लेकिन यहाँ तो नौ आ गया। मेरा भी वही सवाल है आपसे कि हम नौ को कैसे ले सकते हैं, हम नौ को कैसे ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्या चीज़, क्या फंडा, क्या तरीका, क्या चीज़ हमें याद रखनी होगी, वो आप थोड़ी सी ध्यान रखो क्या चीज़ है। वो चीज़ ये वाली आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि इसकी जो बेस वैल्यू है वो कितनी है, आठ है, क्योंकि Octal है ये। अब मैं क्या कर रही हूँ, इन दोनों को अगर मैं जोड़ रही हूँ तो मेरे पास नौ आ रहा है, यानी कि क्या आ रहा है, नौ आ रहा है। अब मैं आठ में क्या जोड़ूं कि मेरे पास में क्या आ जाए, नौ आ जाए। तो मैं आठ में एक जोड़ूंगी ना, आठ में क्या करूंगी, एक जोड़ूंगी। तो इसको हम वैसे भी कर सकते हैं कि आठ की पावर ज़ीरो और मेरे पास आठ की पावर एक है ना। तो मैं क्या जोड़ूं आठ के अंदर ऐसा कि मेरे पास में क्या आ जाए, नौ आ जाए, एक। तो बस आपने यहाँ पर क्या करना है, इसी एक को लगाना है, इसी एक को लगाना है, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, कैरी आगे फॉरवर्ड कर देनी है। जीरो से सात तक होता तो बात नहीं थी, सात से ऊपर जाते ही कैरी फॉरवर्ड आगे हो जाएगा। तो यानी कि ये कैरी भाई बहन है जो हमारी, या भाई साहब है, कुछ भी कह लो, ये आगे फॉरवर्ड हो गया। अभी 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 रुको रुको, समझ में आएंगी चीज़ें। इसी के जैसे पचास एग्जाम्पल लेके देखेंगे, ठीक है, आप भी लेकर के देखना और जो है चीज़ें समझ में आएंगी। शुरू शुरू शुरुआत है ना, अभी बहुत ही मलाई की तरह चीज़ें समझ में आएंगी। छः और एक कितना हुआ, सात, सात और तीन कितना हुआ हमारे पास, दस। अब मैंने ऐसा कहा, मेरे पास क्या आ रहा है, दस आ रहा है, ठीक है। अब आठ में मैं ऐसा क्या जोड़ूं कि मेरे पास में दस आ जाए, तो आपने कहा कि मैम दो जोड़ेंगे। इस दो को आपने निकालना है, यहाँ पर लिखना है, एक आगे फॉरवर्ड कर देना है, एक आगे फॉरवर्ड हो गया। एक और एक कितना हुआ, दो, दो के साथ पांच जोड़े तो कितना हुआ, सात, सात तो होता है ना Octal में, तो बस सात सौ इक्कीस। हम एक बार चेक कर लें हमारे पास में क्या चीज़ है, सात सौ इक्कीस ही आया।
क्या है? 721, ठीक है। अब इसका एक और एग्जाम्पल हम लेकर के देख लेते हैं पॉइंट वाली वैल्यू के साथ में। पॉइंट के साथ भी वही वही चीज़ होगी, कोई अलग से कोई परमात्मा ने कोई चीज़ ऐसी नहीं है <laughs> डाली है इसके अंदर कि कुछ अलग ही चमत्कार हो जाएगा। यही सेम फंडा, पॉइंट लग गया ना। बाय अगर डेसिमल में ये चीज़ होती तो क्या होता, that is normal for us, क्योंकि हम बचपन से फर्स्ट क्लास में से यही करते आ रहे हैं। बस ये चीज़ें हमने अब आकर के जानी है, समझी है, ठीक है। अब देखिए क्या चीज़ होगी। आपने क्या कहा, पाँच पाँच ते पाँच पाँच दस, दस ते एक ग्यारह, तो यानी कि मेरे पास में क्या आना चाहिए, ग्यारह। मैं ग्यारह तो नहीं लगा सकती ना यहाँ पर, क्योंकि Octal में ग्यारह होता ही नहीं है। कैसे लिखूंगी मैं, आठ के अंदर मैं ऐसा क्या जोड़ूंगी, ज़्यादा वड्डा तो नहीं लिखता। आठ के अंदर आठ नौ दस ग्यारह, तो यानी कि मैं तीन जोड़ूंगी तब मेरे पास में क्या आएगा, ग्यारह आएगा, है ना। तो मैंने क्या करना है, इस तीन को लेना है, इस तीन को यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। मतलब इसके नीचे हम अपना आंसर चेक भी करेंगे ना, इसलिए एक आगे फॉरवर्ड कर देना है। सात सात चौदह और एक कितना हुआ, पंद्रह। तो मैं अभी ये कह रही हूँ कि मैं क्या करूँगी, पंद्रह, तो मतलब आठ में ऐसा क्या जोड़ूं जिससे पंद्रह आ जाए, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो यानी कि मैं सात जोड़ूंगी, ठीक है। सात सात चौदह और एक पंद्रह, तो ये जो सात है ये मैंने लिया, यहाँ पर रखा, एक आगे कैरी फॉरवर्ड कर दिया। छः और एक सात, सात चार ग्यारह, तो यानी कि फिर से हमें ढूंढना है कि मैं ऐसा क्या जोड़ूं जिससे मेरे पास ग्यारह आ जाए। नौ दस ग्यारह, तो यानी कि तीन, तीन मैंने आगे कर दिया, एक कैरी फॉरवर्ड कर दिया, तो एक साथ में लिख गया, लग गया, मतलब लिख दिया, ठीक है। तो अब अगर हम अपनी चीज़ को करेंगे तो हमारे हाँ पॉइंट तो लगाना भूल ही गए, है ना, one three seven point three, ठीक है। तो ऐसे कर लो। अब आप कहोगे ये आठ भाई साहब, अरे भाई ये Octal है ना हमारा, बेस वैल्यू इज एट। अगर यहाँ हेक्सा वाली बात हो रही होती तो हम हेक्सा ले रहे होते, सोलह ले रहे होते बिट, है ना। जैसे कि अब इसके अंदर देख लो, आपके पास में बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हम ऐसा कर लेते हैं, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो मेरे पास में ए बी सी, एक सेकेंड, बीच बीच में मैसेज भी देखने दिया करो, ठीक है। अच्छा, सी टेट का रिजल्ट आ गया ना, इसीलिए कुछ ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं, है ना। आपने भी किसी ने दिया होगा तो चेक कर लो, वैसे सी एस वालों को ज़रूरत नहीं होती है, है ना। खैर चलिए, <coughs> ए बी सी डी ये अपने साइड में लिख लेते हैं, ठीक है, ओके। अब आ, देखो, शुरू शुरू में जब आप समझते हो ना चीज़ों को तो टाइम लगा करके चीज़ों को समझ लिया करो, ठीक है, क्योंकि आ, जब सवाल आएंगे तब टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है। तो अब टाइम लगा करके अगर आप चीज़ों को समझ लोगे ना तो जब हमारे पास पेपर में चीज़ें आएंगी तो फिर चुटकियों में होनी चाहिए चीज़ें उस टाइम पर। तो अब हम आगे चलते हुए आ, क्या कह रहे होंगे कि हमारे पास में इसको हमने क्या करना है, ओ भाई साहब किधर भाग गए। हम्म सो तीन है मेरे पास में, ई को हमने क्या लिखा है चौदह, तो चौदह पंद्रह, चौदह है मेरे पास में, चौदह पंद्रह सोलह सतारह यानी कि सेवनटीन, तो सेवनटीन तो होता ही नहीं मेरे पास में, तो मैं क्या करूँगी, सोलह में ऐसा क्या जोड़ूंगी कि मेरे पास में सत्रह आ जाए। तो मेरे पास में यहाँ पर एक जोड़ेंगे, एक जोड़ेंगे, इसी एक भाई साहब को ले आओ, यहाँ लिख दो, कैरी फॉरवर्ड कर दो आगे। तो अब ए है, ए का मतलब मेरे पास में दस है, डी का मतलब मेरे पास में तेरह है, एक है, तीन और एक चार, एक और एक दो, तो कितना आ गया चौबीस। चौबीस तो होता ही नहीं, तो सोलह में ऐसा क्या जोड़ा कि आपके पास चौबीस आ गया। तो मेरे पास चार चार आठ है ना, छः छः बारह तेरह चौदह है ना, चौबीस हो गए। तो आठ, आठ को ले आई, इधर कर दिया, कैरी फॉरवर्ड कर दिया। अब बी है, बी का मतलब मेरे पास में ग्यारह है, पाँच है और एक है, पाँच छः तो एक सात सतारह यानी कि सेवनटीन, तो यानी कि अभी हमने यहाँ कर ही लिया था, तो एक जोड़ेंगे यानी कि एक, एक जो आगे फॉरवर्ड किया हुआ है इधर लिख लेंगे। तो हमारा answer is coming one one eight one. ये डायरेक्ट हो गया ना, ठीक है। अगर इसमें दिक्कत आ रही है तो आप इसको पहले डेसिमल में कर लो, फिर आप उसका निकाल लो, ठीक है। तो अभी हम अपना आंसर भी है जो चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो वन वन एट वन, ईजी हो रही हैं चीज़ें, बिल्कुल इरादा सिर्फ यही है कि ईजी करते हैं आपके लिए चीज़ें। अब इस चीज़ को यहाँ से इरेज करते हुए, ठीक है, अब देखो इसके अंदर क्या चीज़ करेंगे। नौ और एक हमारे पास में कुछ दिक्कत नहीं है, आ, मेरे पास नौ का मैं नौ लिख दूंगी, नो इशू। आठ और एक कितना होता है, नौ लिख दिया, ठीक है। मैं यहाँ साइड में लिख देता जाती हूँ, ठीक है, ओके। फिर मेरे पास में क्या आएगा, सी। सी बोले तो हमारे पास में कितना है, बारह। बारह और नौ कितना हो गया मेरे पास में, नौ दस ग्यारह, एक ते एक दो, इक्कीस। तो मैं सोलह में ऐसा क्या जोड़ूं कि मेरे पास इक्कीस आ जाए, तो चार और एक पाँच जोड़ेंगे, तो ये पाँच आ गया हमारा, यहाँ पर ले लिया हमने, मतलब यहाँ पर ले लिया, एक आगे फॉरवर्ड कर दिया है ना। एफ कितना है मेरे पास में, पंद्रह, आठ ते एक, ठीक है। अब मेरे पास आठ पाँच तेरह ते एक चौदह, एक ते एक दो, चौबीस है ना। तो मतलब कहने का सोलह में ऐसा क्या जोड़ें कि चौबीस आ जाए, तो मेरे पास आठ होगा, आ, के आठ ही होगा ना, कितना चार चार आठ है ना। तो आठ, आठ को हम इधर ले आए, तो यानी कि मैंने आठ इधर कर दिया, एक आगे फॉरवर्ड कर दिया। ए, ए कितना है हमारे पास में, दस, दस सात और एक आठ, तो आठ और एक अठारह होता है। तो सोलह में ऐसा क्या जोड़ें कि आपके पास अठारह आए, दो, तो दो यहाँ पर कर दिया, मतलब यहाँ पर है ना, एक आगे फॉरवर्ड कर दिया, तो एक आगे कुछ है ही नहीं है, तो एक सौ अट्ठाईस फाइव नाइन नाइन आएगा है ना।
एक बार इसको करके देख, चेकिंग करके देख लेते हैं। एक सौ अट्ठाईस फाइव नाइन वन। अब आप क्या करिए, ऐसे ही नंबर लेकर के देखिए और फिर आपको चीज़ें हैं जो इसमें से मुझे बताइए कि किस में आपको दिक्कत है। उसके बाद में मैं आपको binary subtraction, octal subtraction, hexadecimal subtraction, याद रखिए हमारे पास IA के 2018 के पेपर के अंदर Octal का सब्ट्रैक्शन आ रखा है, तो मैं चीज़ों को आराम से जानबूझ करके करा रही हूँ क्योंकि अभी आप टाइम लो, ठीक है, और टाइम लेकर के चीज़ों को सीखो, क्योंकि छुट्टू सा तो Syllabus है आपका, ठीक है, और उस छुट्टू से Syllabus को आपको ढंग से पढ़ना है ताकि पेपर में मेरे जो 100 सवाल है ना, मतलब 100 में से मेरे को 100 ही सही करने हैं, मैं 99 पर भी नहीं अटकूंगा। तो ये मेरी स्ट्रैटेजी है। ऑफ कोर्स जितने भी बच्चे यहाँ पर देख रहे हैं वो भी यही सेम चीज़ है जो चाहते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर जो है ना कि हाईएस्ट जो जितने हो सकते हैं उतने मतलब नंबर है जो हमने लेने हैं, ठीक है। हर एक चीज़, हर एक टॉपिक है जो इत्मीनान से आराम से समझते जाएंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। जुलाई तक हमारा एग्जाम है जो संभावना कह सकते हो, तो हम आराम आराम से चीज़ों को है जो करते जाएंगे, राइट। तो यहाँ तक मेरा ये लेक्चर था। अगले लेक्चर में हम ये सारी चीज़ें और ऐड करेंगे, मतलब ज़्यादा वो क्या है कि ओवरलोड ना हो जाए चीज़ें, ठीक है, इसीलिए आराम आराम से यहाँ पर चीज़ें हैं जो मैं करा रही हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको अगली क्लास में। अगर कोई भी डाउट है किसी भी बच्चे को, नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे चीज़ें बताएंगे। एंड येस, चैनल को शेयर करो यार, ठीक है। Thank you बोल रहे हो उसके लिए मेरी तरफ से भी थैंक यू सो मच। लेकिन हाँ, एट द एंड मुझे बदले में क्या चाहिए गाइज, दोस्तों के साथ में चैनल को शेयर करो, खुद भी सब्सक्राइब करो, दूसरों को भी बोलो सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है। और बिल्कुल इससे जो एक ग्रेट मोटिवेशन है जो मिलेगा और और ज़्यादा चीज़ें अच्छे ढंग से और ज़्यादा चीज़ें ऐड होकर के आपको चैनल के ऊपर ऑफ कोर्स मिलेंगी, ठीक है। तो चलिए फिर bye bye and God bless you.